भारत में फैल रही कोरोना महामारी के संक्रमर से आम आत्मी को बचाने के लिए पियम मोदी ने पूरे देश में तीन मैं तक लॉक्टाउन की खोशना की जिससे रोजमरा की जिन्दगी जीने वाले कामगर मजदूर वर्ग के बीच भूजन की भी लाले पड़ गए जिनके लिए संक्र की इस खड़ी में केवल सरकारी राशन ही एक मात्र पेट की भूख शाद करने का सहारा है यही नहीं पियम मोदी ने इन गरीब मजदूरों एवं बीपी अल कार्ट धारकों को इस महामारी के दौरान निसुल्क राशन देने का फरमान चारी किया किन्तु पूर्ति विभाग की मिली भगत से कोटेदारों की मनमानी इसकदर हावी है कि वो पहले राशन विट्रन में प्रती राशन कार्ट दो से तीन किलो घट तौली करते हैं और बीपी अल एवं मजदूर गरीबों से भी वसूली से बास नहीं आ रहे किन्तु राशन कार्ट धारकों द्वारा बार बार कोटेदार की शिकायत करने के बावजूर भी जिम्मेदारों द्वारा इनकी मनमानी में नकेल कसने के लिए कोई प्रभावी कदम नहीं उठाया जाता जबकि कई बार कोटेदार रासन काट धरकों के बीच मारपीट की नौबत भी आ जाती है लेकिन जिला कर सासन अभी भी मौन बनी हुई है जबकि सासन द्वारा गरीब वा मस्दूर वर के काट धरकों को निशुलक रासन का आदेश दिया गया है आपको बता दे कि बांदा जिले में अधिकान्स कोटेदा सप्लाइ इंस्ट्रक्टर वापूर्ती विभाग के अधिकारियों से मिलकर गरीबों को मिलने वाले निशुलक खादान पर डाका डाल रही है और गरीब मस्दूरों पर धोस दिखा कर कम खादान दे रही है दाजा मामला बांदा जिले के नराइनी तहसिल के ग्राम बेला पुर्वा अंस्मुतियारिका है जहाब का दबंग कोटेदार मम्तत्रिपाठी पती फरत्रिपाठी गाउन के गरीबों को मिलने वाले निशुलक खादान पर डाका डाल रहा है कोटेदार द्वारा गाउं से 6 किलो मीटर दूर ग्रामीडों को बुला कर राशन दिया जा रहा था साथ ही जॉब कार्ट धारकोवा अत्युन्दै कार्ट धारकोगों को रुपई लेकर वा खादान में कटोती की जा रही है लॉकडाउन में ग्रामीडों को 6 किलो मीटर दूर बार बार नरायनी जाने पर पुलिस की पिटाई का सिकार होना पड़ता है जिसके कारण ग्रामीड खादान लेने भी नहीं जा रहे कोटे दार द्वारा प्रती यूनिट 2-3 किलो गरीबों के खादान से कटोती की जा रही है ग्रामीडों ने शिकायत की है कि कोटे दार द्वारा अपने रिष्थेदारों को जुसंपन हुए कि अत्योंदे रासन कार्ट जारी किये गई है जो सरासन डियम विरुद्ध है जब कि गाउं में गरीबों का अन्योदय कार्ड नहीं बनाया गया नराइनी स्थित पूर्ती कर्यालय में ग्रामीडों द्वारा कोटे दार के विरुद्ध कई बार शिकायत की लेकिन आज तक न जाच की गई न गरीबों को न्याए मिला इससे आज जाकर ग्रामेडों ने आज एकत्र होकर गाउं में प्रदर्शन कर जाच की मांग की है इस दौरान उपस्थित लोगों में टिर्रा, कल्लूराम, बड़ा भाईया, राजकुमा, शिवराम, शहीत एक दरजन महिलाएवा पुरुष उपस्थित रहे बाना से समवादा था उमेश यादाव की रिपोर्ट पर को जाते है तु टी बार के बार था कि अथा जाते हैं कहां जाते हैं इसवांında के लोध यहां से कंझे है पर इन आही किले मेटरा quelleह ही जाता है दो कोई से आपने घञाद में नारेनी है अच्छा तो नारेनी में क्या समयस्या काधी वहां ट्राइस दो बार गया अब फिर गाहा आद तरहाद फिल डगा है अठा कौनसा काड है आपके पास? पूजरवाला नाम है आपका हमारा नाम सिवराम है कहा रहते हैं बेला पुरावम रहते हैं अच्छा किस पिटा की समस्या है यहां लोगो को दो बारंग उठा लगाने गए अब जब रोड में घड़े हो जाते हैं तो कदें सरवर नहीं पकड़ता है उधर से पुलिस आ जात दिया है दो महीने हो गए चार महीने का चार यूनिट का दिया रिक जा और पैसा फिलिया है अच्छा लेए sytu गें देता है तो हमको इस पताने कि पैसे में देता है कि या अएसे progressus एपनिक कॉछ जाबकार्ट में जो निने आते हों उसको भी पैसा माया हुआ है। परधान से बताया था परधान बोल रहते हैं कि हम आएगे परधान आया नहीं था जब परधान को बोलवाया पता दिया परधान आया परधान से बताया झाल